पूर्व सांसद एवं फिल्म अभिनेत्री जयाप्रदा ने बॉलीवुड की मशहूर व जानी मानी हस्ती दिलीप कुमार के निधन की खबर पर गहरा दुख जताते हुए उनके परिवार के प्रति संवेदनाएँ व्यक्त की। वहीं जनपद रामपुर की पूर्व सांसद जयाप्रदा ने कहा कि दिलीप कुमार के निधन से फिल्म इंडस्ट्रीज को भारी नुकसान हुआ है। उनके साथ फिल्म जगत के एक युग का अंत हो गया, जिसकी भरपाई हो पाना संभव नहीं है। जयाप्रदा ने कहा, दिलीप कुमार का फिल्मी इंडस्ट्रीज में महत्वपूर्ण योगदान रहा है। उनकी बहुत सारी फिल्में मुगल आजम, क्रांति, सौदागर, गंगा जमुना, मजदूर जैसी दर्जनों फिल्मों में समाज को एक नई दिशा दी है। उनका अभिनय अपने आप में अध्ययन का विषय था। उन्होंने आने वाली पीढ़ियाँ दिलीप कुमार की कला और अभिनय को भूल नहीं सकेंगी। वहीं जयाप्रदा ने कहा कि मेरे दिलीप कुमार से पारिवारिक संबंध रहे हैं। जब भी मैं उनसे मिला करती थी तो मुझे हमेशा कला एवं अभिनय के क्षेत्र में कुछ नया करने की सीख मिलती रही। प्रत्येक माह की दस तारीख तक वेतन भुगतान कराए पालिका सफाई कर्मचारियों ने कहा। वहीं जनपद रामपुर में भारतीय सफाई कर्मचारी महासंघ ने पालिका अध्यक्ष को दिए ज्ञापन में कहा कि ठेका सफाई कर्मचारियों को समय से वेतन नहीं मिल रहा है। प्रत्येक माह की दस तारीख तक भुगतान कराने की व्यवस्था कराई जाए। विभिन्न वार्डों में बिना कारण कुछ कर्मचारियों को हटा दिया गया है, इन्हें दोबारा से कार्य पर लिया जाए। सभी कर्मचारियों को एक समान वेतन दिया जाए। इस मौके पर जिला अध्यक्ष अनिल राज, दीपलव आदि मौजूद रहे। भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन के जिलाध्यक्ष कलीम अहमद के नेतृत्व में रामपुर में बढ़ती महँगाई और बेरोजगारी को लेकर प्रदर्शन किया। उप जिलाधिकारी को ज्ञापन दिया और थाली और ताली बजाकर विरोध जताया। वहीं जनपद रामपुर में कांग्रेस कमेटी के सदस्य सचिन त्रिवेदी ने कहा कि जब से सत्ता में मोदी सरकार आई है, तब से आवश्यक वस्तुओं के दामों में लगातार वृद्धि हो रही है, जिससे जनता भुखमरी की शिकार हो रही है। उन्होंने कहा कि कोरोना जैसी महामारी से लोगों के कारोबार चौपट हो गए। इस स्थिति को देखकर केंद्र सरकार उन पर ज़रूरी वस्तुओं के दाम घटाने के बजाय बढ़ा रही है। ये सरकार तानाशाही का सबूत दे रही है। एनएसयूआई के प्रदेश महासचिव अरसलान खान और वजाहत तुर्की ने कहा कि जब से मोदी सरकार ने बागडोर संभाली है, तब से डीजल, पेट्रोल, रसोई गैस से लेकर दैनिक जीवन, किराना सामानों की कीमतें नित नए आयाम स्थापित करती चली जा रही हैं। जिला अध्यक्ष कलीम अहमद ने कहा कि देश की अस्सी फीसदी आबादी की कमर महँगाई से टूट चुकी है। देश की जनता परेशान है कि अपने परिवार का भरण पोषण कैसे करे। तहसील परिसर में एनएसयूआई कार्यकर्ता जुलूस की शक्ल में महँगाई और मोदी सरकार के खिलाफ नारेबाजी करते हुए एसडीएम कार्यालय पहुँचे, जहाँ पहुंचकर उन्हें ज्ञापन सौंपा। जिलाधिकारी ने कहा कि ग्राम पंचायत सचिव एवं ग्राम प्रधान अब तक निर्मित कराए गए सामुदायिक शौचालयों पर पेंटिंग का कार्य कराएँ। वहीं जनपद रामपुर में सामुदायिक शौचालयों के खुलने व बंद होने का समय व अन्य विवरण का उल्लेख नहीं किया जाए। जिन निर्मित सामुदायिक शौचालयों को सक्रिय स्वयं सहायता समूह को हैंडओवर नहीं किया गया है, उनको नियमानुसार हैंडओवर करते हुए दो दिन के भीतर भुगतान का कार्य पूरा किया जाए। वहीं वर्चुअल बैठक में जिलाधिकारी रविंद्र कुमार मंदार ने मनरेगा योजना के अंतर्गत तालाबों के सौंदर्यीकरण के संबंध में उपायुक्त मनरेगा एवं खंड विकास अधिकारियों को निर्देशित किया कि बरसात के मौसम को दृष्टिगत रखते हुए यथाशीघ्र निर्धारित लक्ष्य के अनुसार तालाबों की खुदाई का कार्य संपन्न करा लिया जाए तथा तालाब के चारों ओर छायादार व जनोपयोगी पौधों को रोपित भी कराया जाए। ग्राम पंचायत में कोविड के संक्रमण से रोकथाम के लिए सचिव ग्राम पंचायत व ग्राम प्रधान स्वास्थ्य विभाग के कर्मियों को अपना पूर्ण सहयोग प्रदान करना सुनिश्चित करें ताकि शासन की मंशा के अनुसार निर्धारित आयु वर्ग के सभी लोगों को वैक्सीनेशन से आच्छादित किया जा सके। विक्की मियां के नेतृत्व में मोहल्ला नालापार के लोगों ने बिजली विभाग की मनमानी के खिलाफ प्रदर्शन किया। बिजली विभाग के संविदा कर्मियों पर उगाही करने का आरोप लगाया। वहीं जनपद रामपुर में अखिल भारतीय राहुल गांधी ब्रिगेड के प्रदेश सचिव सैयद मिक्की मियां के नेतृत्व में मोहल्ला नालापार के लोगों ने बिजली विभाग की मनमानी के खिलाफ प्रदर्शन किया। बिजली विभाग के संविदा कर्मियों पर उगाही करने का आरोप लगाया। अखिल भारतीय राहुल गांधी ब्रिगेड के प्रदेश सचिव सैयद विक्की मियां ने बताया कि मोहल्ले के लोगों ने उनसे बिजली कर्मियों की शिकायत की थी। बताया कि बिजली विभाग बिना बताए लोगों के कनेक्शन काट रहा है। इसके बाद उन पर चोरी का आरोप लगाकर उन्हें 18 से बीस हजार रुपए तक का नोटिस थमा रहा है। यदि किसी पर बकाया है तो उसे पहले बकाया जमा करने का नोटिस दिया जाए, उसके बाद उसका कनेक्शन काटा जाए, लेकिन ऐसा न करके विद्युत विभाग नए नए तरीके से पैसे वसूल रहा है। कुछ संविदा कर्मियों की वजह से विद्युत विभाग बदनाम हो रहा है।